कालू जी, देखा आपने, टूनी चिड़िया आजकल कितनी मोटी होती जा रही है, पता नहीं कौन सा फल खाती है। क्या गोरी जी, आपको नहीं पता, टूनी चिड़िया को असली घी से भरा डब्बा मिला है, अब खाना भी असली घी में बनाकर खाती है तो मोटी क्यों नहीं होगी। क्या कहा कालू जी, घी का डिब्बा मिला है, परंतु कहाँ से? गोरी, वो भोजन खोजने दूसरे जंगल गई थी तो कोई राहगीर उस पेड़ के नीचे डिब्बा भूल गया और टूनी चिड़िया को घी का डिब्बा मिल गया। इन सर्दियों में चिड़िया की तो किस्मत ही खुल गई, जो बैठे बिठाए घी का डिब्बा मिल गया। अपनी तो सिर्फ फूटी किस्मत है, कभी कुछ नहीं मिलता।
ऐसा कहकर गोरी कौवी जोर जोर से रोना शुरू कर देती है ताकि कालू कौवा उसके लिए कहीं से भी घी का डब्बा ले आए, परंतु कालू तो उसे नजरअंदाज करके वहां से भाग जाता है। वो पंख में लाठी लिए उसे ढूंढने के लिए घर से बाहर निकल जाती है और कालू कौवा उसे दिख जाता है।
अरे बाप रे, ये गोरी जी तो लाठी लिए मेरी तरफ ही आ रही हैं, अब तो भाग भी नहीं सकता हूँ, कोई ना कोई बहाना बनाना पड़ेगा।
फिर कालू कौवा जोर जोर से हाँफना शुरू कर देता है।
अच्छा हुआ गोरी जी जो तुम मेरे पीछे पीछे आ गई, मुझे घर में बड़ी घुटन हो रही थी, इसीलिए खुली हवा में आया हूँ, थोड़ा सा पानी पिला दें। मैं सब जानती हूँ, आप बचने के लिए ऐसा नाटक कर रहे हो, रुक जाओ, मैं अभी आपको लाठी से पानी पिलाती हूँ।
फिर गोरी कौवी के ऐसा कहते ही कालू कौवा तुरंत ही अपनी आंखें बंद करके जमीन पर गिर जाता है और बेहोशी का नाटक करता है।
कहीं ये सच में तो डर से बेहोश नहीं हो गया। प्लीज कालू जी उठ जाओ, मैंने लाठी फेंक दी।
गोरी कौवी की ये बात सुनकर कालू अपनी आंखें खोल देता है।
गोरी, मुझे क्या हुआ था, मैं कहाँ हूँ और मेरा सर जोर जोर से घूम क्यों रहा है? अब अपना ड्रामा बंद करो कालू और मेरी बात को ध्यान से सुनो। कहो गोरी जी, आप क्या कहना चाहती हो? कालू जी, मुझे भी असली घी खाना है, तो कैसे भी करके मेरे लिए घी का इंतजाम करो, वरना मैं आपसे बात नहीं करूँगी। ठीक है, मैं जाता हूँ और कहीं से घी का डिब्बा लाता हूँ।
फिर कालू कौवा एक बुढ़िया के घर चला जाता है और सभी डिब्बे को निहारने लगता है।
इस बुढ़िया की रसोई में तो घी है ही नहीं, लगता है गरीब की रसोई में आ गया हूँ, अब मुझे अमीर के घर जाना होगा।
फिर कालू कौवा वहां से एक सेठ के घर में चला जाता है और उसकी मुंडेर पर बैठकर उसके जाने का इंतजार करता है।
ये खड़ूस आदमी कब से अखबार पढ़े जा रहा है, जैसे सारी दुनिया की खबर यही रखता हो।
कालू कौवा सेठ के जाने का इंतजार करते करते थक जाता है और चुपके से रसोई में जाने लगता है। तभी सेठ एक कंकड़ उठाकर कालू को मारता है। कंकड़ सीधे कालू के सर पर लगता है। फिर कालू कौवा तुरंत ही अपने घर भाग आता है।
मर गया गोरी जी, मर गया, आपके घी लाने के चक्कर में सर फूट गया। साफ साफ बताएं हुआ क्या है, आपका सर कैसे फूटा? गोरी, एक मोटे से आदमी ने मेरे सर पर फेंक के पत्थर मारा। कालू जी, आप भी एक नंबर के बेवकूफ हो, इंसानों के होते हुए भी भला घी चुराया जाता है। लगता है अब मुझे ही कुछ सोचना होगा।
फिर गोरी कौवी कालू कौवे के कान में कुछ बताती है और कालू कौवा कहता है,
गोरी जी, आप जिद कर रही हो इसलिए आपकी बात मान लेता हूँ, वरना मैं टूनी चिड़िया के घर से कभी चोरी नहीं करता।
कालू और गोरी ऐसे बातें कर रहे थे। इधर टूनी चिड़िया अपने बेटे के लिए घी के लड्डू बनाने की तैयारी कर रही थी। मम्मा, आपने ये लड्डू बनाना कहाँ से सीखा? बेटा, ये लड्डू तो मैंने आपकी नानी से बनाने सीखे हैं। वो हर सर्दियों में घी के लड्डू बनाती थी। मम्मा, एक बार नानी ने भी तो हमारे लिए लड्डू बनाकर भेजे थे। मैंने अपने दोस्तों को भी खिलाए थे। वो सब कितनी तारीफ कर रहे थे। वो दोनों माँ बेटा ऐसे बातें कर रहे थे कि तभी कबूतर वहाँ आ जाता है। अरे वाह, बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है, आखिर ऐसा क्या बन रहा है, जरा मुझे भी तो खिलाएं। कबूतर भैया, मुझे जो घी का डिब्बा पाया था बस उसी से गुड्डू के लिए लड्डू बना रही हूँ। जब लड्डू बन जाएंगे तो आपको जरूर खिलाऊंगी। ठीक है टोनी, ध्यान से खिलाना, बड़े दिन हो गए, असली घी का टेस्ट भी भूल गया हूँ। कबूतर भैया, आपने बड़ी चिंता की, मैं अभी आपको थोड़ा सा घी दे देती हूँ, फिर आप जी भर कर चखना। फिर टूनी चिड़िया उस डब्बे में से एक कटोरी घी कबूतर को दे देती है। कबूतर घी की कटोरी लेकर अपने घर चला जाता है। लूसी जी, चिड़िया ने मेरे लिए एक कटोरी घी दिया है, बढ़िया से घी के पराठे बना दीजिए, जी भर कर खाऊंगा।
ठीक है कबूतर जी, मैं अभी घी के पराठे बना देती हूँ।
वो दोनों ऐसे बातें कर रहे थे कि तभी वहाँ पर मिट्ठू तोता आ जाता है।
जरा मुझे भी तो बताओ, आखिर घी कहाँ बट रहा है? मुझे भी घी के पराठे खाने हैं।
मिट्ठू तोते, घी कहीं नहीं बट रहा, ये घी तो टूनी चिड़िया ने मुझे वैसे ही दिया है।
क्या कहा, टूनी चिड़िया के पास घी है? फिर तो मैं भी जाता हूँ, मुझसे तो कभी मना नहीं करेगी।
फिर मिट्ठू तोता तुरंत ही वहाँ से उड़ जाता है और टूनी चिड़िया के घर जाकर ही सांस लेता है।
चिड़िया बहन, सुनते ही भाग आया हूँ, कहीं घी खत्म ना हो जाए। आप मुझे भी थोड़ा सा घी दे दें, मैं हलवा बनाकर खाऊंगा।
चिड़िया मिट्ठू तोते की बात सुनकर हंस पड़ती है। आपने बड़ी चिंता की मिट्ठू, मैं अभी आपके लिए घी लाती हूँ, थोड़ा सब्र करो। फिर टूनी चिड़िया एक कटोरी घी मिट्ठू तोते को भी दे देती है और तोता घी लेकर वहाँ से चला जाता है। मम्मा जल्दी से ये लड्डू बना भी दो, अगर गोरी आंटी को पता चल गया तो वो भी घी मांगने आ जाएगी, फिर सारा घी बिना लड्डू बने खत्म हो जाएगा। हाँ बेटा, आप सही कह रहे हो, आप ये गोला कसें, मैं किशमिश और बादाम ले आती हूँ। फिर टूनी चिड़िया सामान लेने चली जाती है, जहाँ गोरी कव्वी पहले से सामान ले रही थी। श्यामू काका, आधा किलो किशमिश और आधा किलो बादाम दे दो।
टूनी चिड़िया, बादामों से क्या बना रही हो, जरा मुझे भी तो बताओ।
गोरी बहन, मैं गुड्डू के लिए लड्डू, मैं भी क्या बोले जा रही हूँ, ये बादाम तो मेरी पड़ोसन बुलबुल ने मंगाए हैं।
ठीक है चिड़िया, मैं अब चलती हूँ, कालू के लिए खिचड़ी बनानी है।
फिर वे दोनों वहाँ से अपने अपने घर चली जाती हैं और गोरी कव्वी कालू से कहती है,
कालू जी, मैंने उस टोनी चिड़िया को श्यामू दुकानदार से बादाम खरीदते देखा, लगता है सारे घी से कुछ बनाने वाली है। आप यूं ही पंख पे पंख रखे बैठे रहें। गोरी जी, रात तो होने दो, अब क्या दिन में भी चोरी करें?
फिर गोरी कव्वी गुस्से में खिचड़ी बनाती है और इधर टूनी चिड़िया लड्डू बना रही थी। वो एक लड्डू बनाकर गुड्डू को देती है। गुड्डू बेटा, जरा खाकर तो बताओ लड्डू कैसा बना है। मम्मा, ये तो रामू हलवाई के लड्डू से भी स्वादिष्ट हैं। फिर दोनों माँ बेटा लड्डू खाते हैं और शाम भी हो जाती है। इधर गोरी और कालू अपने घोंसलों में बैठे हुए थे।
कालू जी अंधेरा होते ही चल देंगे। क्या गोरी, आप भी मेरे साथ चलोगी? हाँ हाँ कालू, मुझे आप पर विश्वास नहीं है, कहीं घी की जगह पर रिफाइंड का डब्बा उठा लाए तो। ठीक है ठीक है, आप भी चल देना, मुझे क्या।
फिर थोड़ी देर बाद गोरी और कालू का इंतजार खत्म हो जाता है और रात हो जाती है। वो दोनों टूनी के घर चोरी करने के लिए निकल जाते हैं।
कालू जी, मुझे तो कहीं भी घी का डिब्बा नहीं दिख रहा है। हाँ हाँ, लगता है टोनी चिड़िया सारा घी एक बार में ही खा गई। कालू जी, आपने आने में देर कर दी।
उन दोनों की आवाज से चिड़िया जाग जाती है। कालू गोरी, मुझे पता था आप मेरे घर चोरी करने जरूर आएंगे, इसीलिए मैंने सारे लड्डू अपने घोंसलों के नीचे छिपा लिए थे।
चिड़िया बहन, मैं चोरी करना नहीं चाहता था, परंतु नहीं आता तो गोरी मुझे बहुत मारती। मुझे माफ कर दो। क्यों कालू जी, मेरा ही नाम क्यों लगा रहे हो? आपने ही तो मुझे बताया था कि टूनी चिड़िया के घर में घी है। लेकिन गोरी जी, मैंने चोरी करने को कब कहा?
आप दोनों चुप हो जाइए, मैं अभी आपको घी के लड्डू देती हूँ। फिर टूनी चिड़िया गोरी कौवी को कुछ लड्डू दे देती है। गोरी तो शर्म के मारे कुछ बोल ही नहीं पाती।
देख लिया गोरी जी, चिड़िया बहन कितनी अच्छी है, उसने हमारी इस घटिया हरकत के बाद भी लड्डू दिए। हाँ टूनी बहन, मुझे भी माफ कर दो, मेरा घी खाने का बहुत मन था, इसीलिए ऐसा किया।
फिर चिड़िया उन दोनों को माफ कर देती है और वे दोनों लड्डू लेकर अपने घर चले जाते हैं और टूनी चिड़िया आराम से सो जाती है। ये कालू और गोरी तो कभी नहीं सुधरेंगे, पर क्या करें, है तो अपने पड़ोसी ही। टूनी चिड़िया की शादी रोई चिड़े से होती है। टूनी अपने पति से बहुत दुखी थी क्योंकि रोई चिड़े की एक बुरी आदत थी, उसको कोई भी चीज अगर पसंद आ जाए तो फट से उसे चुरा लाता।
टूनी जी जल्दी देखो मैं क्या लेकर आया हूँ।
अरे रोई जी, आपके पास तो पहले से ही दो दो घड़ी थी, फिर आप ये तीसरी घड़ी क्यों ले आए?
नहीं नहीं टूनी जी, मैं ये घड़ी दुकान से नहीं लाया हूँ, मुझे ये घड़ी पसंद आ गई तो मैंने बॉस के टेबल से चुरा ली।
आपकी ये हरकत अगर बॉस को पता चल गई तो वो आपको जॉब से निकाल देंगे, इसलिए कहती हूँ कल जाकर चुपचाप से ये घड़ी बॉस के टेबल पर रख देना।
ये पागलों जैसी बातें मुझे मत सिखाओ, मैं घड़ी वापस तो नहीं करने वाला हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए।
टूनी का पति टूनी चिड़िया की एक भी बात नहीं सुनता है, बस बार बार उस घड़ी को निहारता रहता है।
चिड़िया बहन, क्या हुआ है? तेरा मुंह पापड़ की तरह सूखा क्यों है?
गोरी बहन, कुछ भी तो नहीं हुआ, मेरा मुंह तो रोज ही ऐसा होता है।
चलो अच्छा है जो सब कुछ ठीक है। कल हमारी शादी की 7वीं सालगिरह है, तो हमने घर में एक छोटी सी पार्टी रखी है, आप अपने पति के साथ कल आ जाना।
बिल्कुल गोरी बहन, मैं कल आपके घर समय पर आ जाऊंगी।
अरे चिड़िया, अकेले आने को नहीं बोला है मैंने, अपने पति को भी साथ लाना।
टूनी चिड़िया ना चाहते हुए भी गोरी कौवी से हाँ कर देती है। आप उदास ना हो गोरी बहन, हम दोनों कल आपके घर पार्टी में समय पर आ जाएंगे।
अब मैं चलती हूँ, मुझे कबूतर और बाकी पक्षियों को भी न्योता देना है।
फिर गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है और टूनी चिड़िया अपने घर आकर रोई चिड़े से कहती है, कल हमें गोरी बहन के घर पार्टी में जाना है, उनकी शादी की सालगिरह है।
टूनी जी, आप तो ऐसे बोल रही हो जैसे पार्टी का सारा खर्चा गोरी और कालू ने तुम्हें सौंपा हो। अरे थोड़ा खुशी के साथ बोलो।
रोई जी, मैं आपसे विनती करती हूँ, कल आप पार्टी में कोई ऐसी हरकत मत कर देना जिससे हम दोनों को शर्मिंदा होना पड़े।
ये क्या बेकार की बातें कर रही हो, मुझे खाना दो, बहुत तेज भूख लगी है।
देखिए रोई जी, मैं आपसे पहले ही कह दे रही हूँ, अगर आप वहाँ पर भी कोई चोरी करने वाले हैं तो मैं पार्टी में कल नहीं जाऊंगी।
अरे नहीं करूँगा चोरी, अब क्या कोरे कागज पर दस्तक करके दूं? वैसे भी आप भी तो मेरे साथ रहोगी तो मुझ पे नजर रख लेना।
फिर टूनी चिड़िया को अपने पति की बातों पर विश्वास हो जाता है और वह दोनों भोजन खाकर अपने अपने घोंसलों में सो जाते हैं। अगली सुबह टूनी चिड़िया अपने घर के बगीचे में साफ सफाई कर रही थी।
अरे चिड़िया बहन, आज इतनी सुबह सुबह बगीचे की सफाई, कोई रिश्तेदार आने वाला है?
नहीं तोते भैया, आज गोरी और कालू भैया की सालगिरह की पार्टी है, तो बस घर के कामों को जल्दी से निपटा रही हूँ।
हाँ हाँ, मैंने तो गोरी और कालू के लिए तोहफा भी खरीद लिया है, बस जल्दी से शाम हो जाए फिर पार्टी में दे दूंगा।
टूनी चिड़िया और मिट्ठू तोता वहाँ पर बातें कर रहे थे, तभी वहाँ पर रोए चिड़ा भी आ जाता है।
अरे मिट्ठू तोते, बड़े दिनों के बाद घर आए हो, तबीयत तो ठीक है? हाँ हाँ दोस्त, मैं तो एकदम बढ़िया हूँ, आप सुनाइए।
देखिए ना पति जी, हम गोरी और कालू भैया के लिए उपहार लाना तो भूल गए।
टूनी जी, अभी तो गोरी और कालू की पार्टी में बहुत समय बचा है, तब तक तो हम बाजार से कुछ खरीद लाते हैं जिससे वो दोनों खुश हो जाएं। हाँ हाँ टूनी बहन, आप दोनों आराम से जाइए और गोरी और कालू के लिए तोहफा खरीद लाएं, पार्टी में तो शाम को जाना है।
फिर वह दोनों पति पत्नी वहां से चले जाते हैं। वो एक बहुत बड़े गिफ्ट की दुकान पर पहुंच जाते हैं। गोरी और कालू के लिए एक सुंदर सा तोहफा लेते हैं। रोई जी, ये उपहार गोरी बहन को पसंद तो आएगा।
हाँ हाँ टूनी जी बिल्कुल, ये उपहार उन दोनों को जरूर पसंद आएगा।
फिर वह दोनों गोरी और कालू के लिए गिफ्ट खरीद कर अपने घर आ जाते हैं।
कितना सुंदर है ये कांच का घर। अगर टोनी को पता चला कि मैंने फिर से चोरी की है तो वो नाराज हो जाएगी और मुझे डांटेगी। मैं इसे कहीं छिपा देता हूँ।
रोई चिड़ा तो आदत से मजबूर था। वो लाख मना करने के बाद भी दुकान से कांच का घर चुरा लाता है और उसे अपने घर में छिपा देता है। शाम भी हो जाती है।
जंगल के सारे पक्षी गोरी और कालू के घर में जमा हो जाते हैं।
आप दोनों को बहुत बहुत बधाई, आप दोनों हजारों वर्ष ऐसे ही एक दूसरे के साथ रहें। मिट्ठू तोते, धन्यवाद, बधाई देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
गोरी और कालू भैया, आपको शादी की सालगिरह मुबारक हो। आप दोनों हमेशा ही मुस्कुराते रहें।
मुझे बहुत खुशी हुई जो आप मेरे दोस्त रोए चिड़े को ले आई, वरना ये सारा दिन तो कामों में ही लगा रहता है।
फिर वो सारे पक्षी बारी बारी से गोरी और कालू को शादी की सालगिरह की बधाई देते हैं और साथ में लाए हुए तोहफे भी देते हैं।
गौरी जी, आप अपनी आंखों को कुछ देर के लिए बंद कीजिए, आपके लिए मैंने एक सरप्राइज रखा है। कालू जी, ऐसा क्या लाए हो, जल्दी जल्दी दिखाओ। ऐसे नहीं गौरी जी, पहले आपको अपनी आंखें बंद करनी होंगी, तभी मैं आपको दिखाऊंगा कि मैं आपके लिए क्या लाया हूँ।
कालू के इतने कहते ही टोनी चिड़िया गोरी की आंखों पर एक पट्टी बांध देती है।
कालू जी, अब तो बता दीजिए, मैंने आंखों पे पट्टी बांध ली है। हाँ हाँ गौरी जी, लाता हूँ, आप अपनी पट्टी धीरे धीरे से खोलना।
फिर कालू कौवा अपना गिफ्ट गोरी के सामने ले आता है। वह एक चमकीला हीरो का हार था जिसे देखकर गोरी कौवी तो फूली नहीं समाती।
कालू जी, आप मेरे लिए डायमंड का हार लाए हैं, ये हार कितना चमक रहा है। गौरी जी, क्या आपको ये हार पसंद आया है? क्या कालू जी, इतना महंगा हार भला मुझे क्यों पसंद नहीं आएगा?
अरे वाह कालू भैया, आप तो गोरी बहन के लिए कितना प्यारा गिफ्ट लाए हैं। वो सारे पक्षी कालू के हार की तारीफ किए जा रहे थे। तभी कबूतर बोल पड़ता है, चलिए गोरी और कालू, अब आप दोनों केक काटिए। फिर वह दोनों केक काटते हैं। सभी पक्षी केक खाने में लगे हुए थे, परंतु रोई चिड़ा तो मन ही मन में सोच रहा था।
ये हीरो का हार तो मुझे बहुत पसंद आया है, कैसे भी करके ये हार तो मैं चुरा के ही रहूंगा, वरना मुझे एक भी पल का चैन नहीं मिलेगा। दोस्त चिड़े, किस सोच में डूबे हुए हो? कब से पूछ रहा हूँ, आपने खाना खा लिया या नहीं? अरे कालू दोस्त, मैंने अभी खाना नहीं खाया है, मैं आराम से खा लूंगा, आप मेरी चिंता ना करो।
फिर रोई चिड़ा नजर बचा के पार्टी खत्म होने से पहले हार चुरा लेता है और वे सभी अपने अपने घर चले जाते हैं।
कालू जी, हार, आपका वो कीमती हार चोरी हो गया। नहीं नहीं गौरी जी, आप ध्यान से देखिए, हार यहीं कहीं होगा। कालू जी, मुझे पूरा ध्यान है, मैंने यहीं पर हार रखा था, परंतु अब कहीं नहीं मिल रहा। गौरी जी, हमें पड़ोसियों से भी पूछना चाहिए, शायद हार मिल जाए।
फिर वह दोनों उन सभी पक्षियों के घर जाते हैं जो उनके घर पार्टी में आए थे और उनसे पूछताछ करते हैं। नहीं नहीं कालू, आप चाहें तो मेरा सारा घर देख लें, मैंने हार नहीं चुराया और ना ही मैं कभी चोरी करता हूँ।
मैं अपने बेटे की कसम खाता हूँ, मैंने हार नहीं चुराया है। अगर आपको विश्वास नहीं है तो मेरी तलाशी ले लें। कालू जी, अब तो टूनी चिड़िया का ही घर बचा है, आओ हम वहाँ भी चलते हैं। नहीं नहीं गौरी जी, टूनी चिड़िया तो जंगल की सबसे ईमानदार पक्षी हैं, वो हार चुराने के बारे में सोच भी नहीं सकती हैं। पर एक बार पूछने में क्या हर्ज है कालू जी, शायद कुछ जानकारी ही मिल जाए।
ऐसे बातें कर फिर वह दोनों टूनी चिड़िया के घर चले जाते हैं।
टूनी बहन, हमारा इतना महंगा हार चोरी हो गया।
गोरी कौवी की यह बात सुनकर तो टूनी चिड़िया तुरंत ही समझ जाती है कि उसके पति ने ही हार को चुराया है। गोरी बहन, मुझे माफ कर दीजिए, इसीलिए मैं अपने पति को आपके घर पार्टी में नहीं लाना चाहती थी।
चिड़िया, आप क्या बोल रही हो? हमें साफ साफ बताएं, क्या हार आपने चोरी किया है?
फिर टूनी चिड़िया रोते हुए उन दोनों को अपनी पति की सारी सच्चाई बताती है और उन दोनों से माफी मांगती है।
चिड़िया बहन, इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, आप शर्मिंदा ना होएं, बस हमें हमारा हार दिलवा दें, हमें किसी से कोई शिकायत नहीं है।
फिर टूनी चिड़िया अपने पति को बुलाती है और उससे कहती है, रोई जी, मुझे सब पता चल गया कि आपने ही गोरी बहन का हार चुराया है, कृपया करके वो हार वापस लौटा दें, वरना मैं आपको हमेशा के लिए छोड़कर चली जाऊंगी।
नहीं नहीं टूनी जी, मैं हार को दे दूंगा और आज से चोरी भी नहीं करूंगा, बस आप मुझे छोड़कर ना जाएं।
फिर रोई चिड़ा वो हार गोरी कौवी को दे देता है और उस दिन के बाद चोरी भी नहीं करता और वे दोनों हंसी खुशी रहते हैं। तो प्यारे दोस्तों, हमें अपनी जिंदगी में चोरी कभी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि चोरी करना बहुत बुरी बात होती है।